सो हाई गाइस, welcome my channel, मैं सूरज, आप के सही सपोर्ट। और आज के में हम बात करेंगे गूगल एडसेंस के एक एरर के बारे में। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे गूगल एडसेंस का एक एरर शो कर रहा होगा, कुछ इस तरीके का एरर शो कर रहा है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे क्लियर कट में लिखा हुआ है कि अगर आप इस एरर को, जो कि क्रॉल एरर है, अगर आप इसको फिक्स नहीं करते हैं तो ये जो है कि आपकी रेवेन्यू पे इम्पैक्ट डालेगा। मतलब आपकी रेवेन्यू जो है कि यहाँ पे लॉस रेवेन्यू यहाँ पे दिखा रहा है कि आपकी रेवेन्यू थोड़ी कम हो जाएगी। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि इसको कैसे फिक्स करते हैं और किस तरीके से जो है कि हम इसको फिक्स कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। और ऐसे कई तरह के एरर आते हैं गूगल एडसेंस में आप देखेंगे तो, और ये कोविड नाइन्टीन का इशू चल रहा है, इसमें तो बहुत सारे एरर जो कि शो करते रहते हैं, लेकिन ये रेगुलर एरर है अगर हम बात करें तो। और इसमें मैं आपको ये बताने वाला हूँ किस तरीके से आप इसको फिक्स कर सकते हैं, क्या प्रॉब्लम है, कैसे आपकी वेबसाइट में से ये फिक्स हो सकता है, और ये जो एरर है जो आ रहा है आपकी वेबसाइट में, अगर आपके एडसेंस में आ रहा है तो इसको कैसे आप फिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का एक एक्शन बटन आपको देखने को मिलता है और दूसरा जो कि डिसमिस का मिलता है। तो आपको ये एक्शन जो टैब है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है अगर आपको इसको फिक्स करना है तो। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपकी रेवेन्यू पे इंपैक्ट डालता है, आपकी अर्निंग पे इंपैक्ट डालता है। तो इससे आपको कैसे फिक्स करना है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे सिंपली क्या करना है, एक्शन बटन पर क्लिक करना है और जैसे आप एक्शन बटन पर क्लिक करेंगे ये आपको लेके जाएगा वहाँ पे और ये बताएगा कि क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो उसको आपको फिक्स करना होता है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखते हैं जो मेरी साइट है उसमें जो कि एक एरर है, एक प्रॉब्लम है, और वो जो है कि अच्छी तरीके से उस पर एड्स शो नहीं कर सकता। जैसे कि मैंने प्रीवियस ट्यूटोरियल में आपको बताया था कि अगर आप जो है कि आपकी पुरानी साइट है उस पर जो है कि आपने बहुत सारे आर्टिकल लिख रखे हैं और वो सारे सारे आर्टिकल बहुत ही वेस्ट है, मतलब आप आप उन आर्टिकल को नहीं रखना चाहते हैं या फिर उनके अंदर बहुत सारे प्लेगरिज्म है जिनसे अप्रूवल नहीं मिल रहा आपको, एडसेंस अप्रूवल नहीं मिल रहा है, तो उसको कैसे फिक्स करते हैं वो तरीका मैंने आपको बताया था। और उसी से जुड़ी आप देखेंगे तो ये भी आपकी रेवेन्यू पे इंपैक्ट डालता है, जो एडसेंस की अर्निंग होती है उस पर बहुत बड़ा असर करता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो अगर आप इसको फिक्स नहीं करते तो आपकी जो अर्निंग होती है ना वो थोड़ा सा डाउन हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वेबसाइट का नाम दिखा रहा है और ये जो एरर है वो भी शो कर रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरी वेबसाइट का नाम है और यहाँ पे देखेंगे मस्ट फिक्स, यहाँ पे लिखा हुआ है मस्ट फिक्स, तो नो है यहाँ पे। और ये सारी देखेंगे इशू दिखा रहा है तो इसी जो है कि वन है, एक जो है कि यहाँ पे इशू डिटेक्ट किया गया है। और ये पेज को यहाँ पे देख सकते हैं ओनली पेजेस अफेक्टेड, जो एक पेज है जो हमारी एक अगर हम बात करें जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर कोई लिंक है और वो जो है कि गूगल जो है कि वेब मास्टर में नहीं फाउंड हो रही है, वहाँ पे जो है कि शो नहीं हो रही है, तो ये जो है कि अफेक्टेड हो जाता है और एक बार अफेक्टेड हो गया तो वहाँ पे जो है कि एड शो नहीं की जाती है। तो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि वो कौन सा पेज है जो कि यहाँ पे प्रॉब्लम शो फेस कर रहा है। तो यहाँ पे क्लिक करूँगा सिंपली ये वाले डॉट पे यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये लेके जाएगा फिर नेक्स्ट स्टेप पे और यहाँ पे लेके जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि कैसे आप इसको फिक्स करेंगे, ठीक है। तो नीचे स्क्रॉल करके आप आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और ये अगर हम बात करें तो ये बहुत ज़रूरी है आपको फिक्स करना है। तो रेवेन्यू आपकी जो भी अर्निंग है, जो एड्स शो होते हैं वो कम एड्स शो करेंगे, इनफैक्ट हो सकता है कि एड्स ही ना शो करें। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी एड्स नहीं शो कर रहा और ये फिक्स भी नहीं है। देख सकते हैं ये थर्टी जुलाई को ये नया एरर आया था, इसके लिए मैं सोचा इसके ऊपर वीडियोस बना दूं और मैं आपको बता दूं कि एडसेंस से जुड़ी अगर जो कुछ भी एरर्स है या फिर कोई प्रॉब्लम्स है तो उसके ऊपर हमेशा मैं गाइड करता रहता हूं। तो यहाँ पे देखते हैं थर्टी जुलाई को ये आया था। तो इसको क्या करूँगा मैं यहाँ पे सिंपली क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो इसके ऊपर ये देखते हैं जो यू आर एल है इसके ऊपर मैं आपको इसको न्यू टैब में मैं ओपन करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे न्यू टैब में मैंने इसे ओपन किया और जैसे न्यू टैब में मैं इसे ओपन करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पेज not found, जो कि मैंने आपको प्रीवियस ट्यूटोरियल में बताया था कि कैसे आप इस तरह के यू आर एल को आप फिक्स करेंगे, किस तरीके से आप इस तरह के यू आर एल को अगर आपको एडसेंस अप्रूवल नहीं मिल रहा है या फिर एडसेंस ऐड नहीं शो कर रहा है या फिर ऑटो ऑटो एड्स का प्रॉब्लम है, तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको प्रीवियस ट्यूटोरियल में बताई थी कैसे आप उसको फिक्स करेंगे। उस ट्यूटोरियल को आप देखिएगा कि किस तरीके से रिमूव करते हैं यू आर एल को, उस चीज़ों को देखेंगे आपको पता चल जाएगी। फिलहाल इसको भी हमें वही करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये जो यू आर एल है इसको, इस यू आर एल को हमें क्या करना है, कॉपी करना है वेब मास्टर में, जैसे मैंने आपको बताया था प्रीवियस ट्यूटोरियल में, उसमें जाना है और वहाँ पे जाके जो कि यू आर एल रिमूवल का यूज़ करना है, क्योंकि यहाँ पे कुछ है ही नहीं। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कुछ आर्टिकल नहीं है, तो इस यू आर एल को हमें रिमूव करने की ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत है इसको रिमूव करने की। तो हम सीधा क्या करेंगे, गूगल के वेब मास्टर में यहाँ पर चले जाएंगे, वेब मास्टर, और यहाँ पर जैसे वेब मास्टर में आप जाते हैं देख सकते हैं यहाँ पर सर्च करना है वेब मास्टर, और यहाँ पे आने के बाद जो है कि सिंपली यहाँ पे वेब मास्टर को ओपन कर लेना है। और जैसे वो वेब मास्टर को आप ओपन कर लेते हैं, इस यू आर एल को जो है कि रिमूव कर देना है, यहाँ से रिमूव करना है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं फोर ज़ीरो फोर का not found दिखा रहा है और यहाँ पे एड्स भी नहीं शो करेंगे। अगर हम बात करें वेबसाइट की तो वेबसाइट भी काम कर रही है। यहाँ पे देख सकते हैं होम पे क्लिक करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे मैं होम पे क्लिक करता हूँ, ये देखिए वेबसाइट जो है कि अगर हम बात करें तो वो बहुत ही अच्छे से रन कर रही है, कोई दिक्कत नहीं है, एड्स वगैरह भी शो कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर एड्स नहीं शो कर रहे हैं, ठीक है। और समटाइम होता है कि जो ऑटो एड्स लगाते हैं वहाँ पे भी जो कि शो नहीं करते। यहाँ पे देखते हैं बहुत सारे ऐसे एड्स आ रहे हैं, देखते हैं टॉप पे यहाँ पे वीडियो एड्स आ रहा है, हर एक चीज़ आ रहा है, देख सकते हैं। तो इस तरीके से जो कि एड्स शो कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और अलग अलग एड्स जो कि शो करते रहते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे। तो फिलहाल जो है कि यहाँ पे समझने वाली बात ये है कि जैसे आप गूगल वेब मास्टर में यहाँ पे आते हैं, इसको साइन इन करना होता है और साइन इन करने के बाद जो कि इस यू आर एल को हमें रिमूव करना है। फिर से मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ और मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि जो एड्स आ रहा है अगर हम बात करें तो उसको कवर कर लिया, इसके लिए मैं इसको रिफ़्रेश कर दिया। और रिफ़्रेश करने के बाद जो कि सिंपली आप देखेंगे तो ये आ गया ओवरव्यू। यहाँ पे हम चले आए हैं वेब मास्टर में, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देख सकते हैं वेब मास्टर में आ चुका हूँ और यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा आपका यू आर एल रिमूवल। यहाँ पे क्लिक करना है यू आर एल रिमूवल से, और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो जो यू आर एल पे हमने यहाँ पे एरर शो कर रहा है, जो यू आर एल यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है, इसको ओपन करके दिखाता हूँ मैं आपको। ये जो not found दिखा रहा है ना, इस यू आर एल को हमें कॉपी करके और सिंपली क्या करना है, यहाँ पे रिमूवल्स में आके न्यू रिक्वेस्ट पे क्लिक करके और इसे रिमूव कर देना है, ठीक है। इसको सिंपली क्या करना है, रिमूव कर देना है। जैसे आप इसको रिमूव कर देते हैं वैसे ये आपकी प्रॉब्लम जो है कि जो यहाँ पे गूगल एडसेंस में जो ये एरर आया है ये सॉल्व हो जाएगा।
अदरवाइज़ दूसरा तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, अदरवाइज़ एक ये तो एक तरीका हो गया, अदरवाइज़ आप दूसरा तरीके से फिक्स कर सकते हैं इसको। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे आपकी आर्टिकल है, सब कुछ शो हो रहा है, या फिर आर्टिकल है आपकी और शो ही नहीं हो रही है, तो आपको क्या करना है, आपको जो है कि वर्डप्रेस में चले जाना है, ठीक है। अपने वर्डप्रेस में चले जाना है, जहाँ भी यू आर एल है उसमें चले जाना है, ब्लॉगर में चले जाना है और वहाँ पर जाके इसको जो है कि पोस्ट को अच्छी तरीके से फिर से आपको एडिट करके उसको फिर से जो है कि अपडेट करना है, ठीक है। जैसे आप अपडेट कर देंगे ये जो है कि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़िलहाल मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देना चाहता हूँ क्योंकि ये आर्टिकल मेरे पास है ही नहीं और ये आर्टिकल जो है कि हंड्रेड परसेंट रिमूव हो चुकी है और इसमें इसलिए शो कर रही है क्योंकि इसके यू आर एल को मैंने रिमूव नहीं किया है गूगल वेब मास्टर से, इसके लिए यहाँ पे शो कर रही है। तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट कर दूँगा और ये जो कि ऑटोमेटिकली ये रिमूव हो जाएगा, ठीक है। जैसे मैं इसके नेक्स्ट करता हूँ यहाँ पे ये रिमूव हो जाएगा। लेकिन फ़िलहाल मैं जहाँ से गूगल वेब मास्टर यहाँ पे लॉगिन कर रखा हूँ वो ये वेबसाइट नहीं है, ये दूसरी वेबसाइट है, इसके लिए मैं यहाँ पे रिमूव नहीं करूँगा। सो जो भी तरीका था मैंने आपको बता दिया। अदरवाइज़ आप जो है कि यहाँ पे अपने वर्डप्रेस में आके और इसको जो है कि चेंज कर सकते हैं, इसको एडिट कर सकते हैं। अपने पोस्ट में जाइएगा और पोस्ट में जाने के बाद जो कि सिंपली क्या करेंगे, इसको एडिट करना पड़ेगा आपको। तो ये जो भी पोस्ट है, अगर हम बात करें, ये पोस्ट का नाम आप देख सकते हैं यहाँ पे बेस्ट प्रीमियम ब्लॉगर टेम्पलेट यहाँ पे दिखा रहा है। तो ये जो पोस्ट है इसको जो है कि यहाँ पे सर्च करना है यहाँ पे, या फिर सिंपली आपको इसको नीचे की तरफ यहाँ पे लेके आना है और यहाँ पे जो है कि बेस्ट प्रीमियम जो है कि ब्लॉगर टेम्पलेट आपको सर्च करना है। जो भी आपका पोस्ट का टाइटल है उसको आपको सर्च करना है और जैसे सर्च करेंगे यहाँ पे आपको हो सकता है अगर वो अवेलेबल होगी तो मिल जाएगी, नहीं अवेलेबल है तो उसको रिमूव कर देना है, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो देख सकते हैं ये अवेलेबल नहीं है, तो इसको मैंने जैसे आपको बताया उसी तरीके से इस इस चीज़ को यहाँ पे आके रिमूवल में आपको इसको रिमूव करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आके आप रिमूव कर सकते हैं। जैसे ही आप गूगल वेब मास्टर से रिमूव कर देते हैं उसके बाद जो है कि ये आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है और जो ये गूगल एडसेंस का एरर है ये जो है कि फिक्स हो जाता है। आपको इसको फिक्स करना ही पड़ेगा क्योंकि अगर आप इसको फिक्स नहीं करेंगे तो आपकी रेवेन्यू पर बहुत बड़ा इंपैक्ट डालेगा। तो ये एक एरर अलग तरह का एरर था जिसको मैंने आपको बता दिया, गाइड कर दिया और ये बहुत ज़रूरी था। अगर हम बात करें जो भी आपकी वेबसाइट है उसमें ये पेजेस का एरर है और ये वेबसाइट इंडेक्स नहीं कर रही है, अभी हम बात करें तो ये है ही नहीं। आप देखेंगे तो इसका पोस्ट ही नहीं है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं इसका पोस्ट अवेलेबल नहीं है, देख सकते हैं यहाँ पे। तो कहीं भी आप देखिएगा तो यहाँ पे इसका पोस्ट नहीं है, इस पोस्ट को मैंने डिलीट कर दिया है और फिर भी ये जो है कि शो कर रहा है, मतलब गूगल के वेब मास्टर में फिर भी शो कर रहा है। इसका मतलब ये है कि इसीलिए यहाँ पे जो कि अफेक्टेड दिखा रहा है, ठीक है। तो इसको आपको फिक्स करने के लिए सिंपली क्या करेंगे, इसको गूगल के वेब मास्टर से रिमूव करेंगे और जैसे आप इसको रिमूव कर देते हैं उसके बाद ये आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो बहुत ही आसानी से आप इस एरर को फिक्स कर सकते हैं और ये एरर जो है कि एक नया तरह का एरर था अगर हम बात करें, इसके लिए मैंने इसको जो कि आपको बता दिया और गाइड कर दिया। सो thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। अगर आपको ट्यूटोरियल पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। हम मिलेंगे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, बात करेंगे और भी नए टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में। तब तक के लिए बाय बाय।